क्या आप अपनी बुरी किस्मत से परेशान हैं? तो आप सही जगह आए हैं। दोस्तों, पूरी साल में केवल एक दिन आता है जिस दिन आप कुछ ऐसे काम कर सकते हैं जिससे आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकती है और आपकी अगली सात पुश्तों तक कोई भी गरीब नहीं पैदा होगा। आप जहाँ हाथ डालोगे वहाँ पर सोना निकालोगी। दोस्तों, नसीब हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा विषय होता है, लेकिन उस नसीब के साथ अगर भगवान भी हमारे साथ है तो हमारी ज़िंदगी में चांदी चांदी ही होती है। दोस्तों, लक्ष्मी पूजन का वह दिन है जिस दिन आप अपना नसीब बदल सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा टोटका बताने वाला हूँ जिसका उपयोग करने से सदैव आप पर लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी। आपके घर से लक्ष्मी कभी दूर नहीं जाएगी। जहाँ पर आप रहोगे सदैव वहाँ पर लक्ष्मी का वास रहेगा। ये टोटका अत्यंत प्रभावशाली बताया गया है। दोस्तों, यह बातें मैं मन की नहीं बता रहा। यंत्र तंत्र मंत्र नामक एक पुस्तक है जिसमें यह टोटका लिखा हुआ है और कुछ दिनों के बाद लक्ष्मी पूजन आने वाला है, इसलिए मैं आज का वीडियो बना रहा हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वह टोटका किस प्रकार कार्य करता है। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म में जब जब हम भगवानों की पूजा करते हैं तब तब सबसे पहले भगवान के सामने दिया जलाते हैं। दिया भगवान का एक स्वरूप होता है जो हमारी बातें भगवान तक पहुंचाता है, इसलिए दिया इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। अगर हम भगवान की पूजा करें और उस पूजा में दीपक का प्रयोग ना करें तो वो पूजा भगवान को कदापि स्वीकार नहीं होती। जब लक्ष्मी पूजन की आप पूजा कर रहे हो तब नित्य पूजा आपको लक्ष्मी पूजन की वैसे ही करनी है जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताई। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो मैं उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाकर आप लक्ष्मी पूजन की पूजा विधि देख सकते हैं। लेकिन इसी पूजा के दौरान आपको जब आप महालक्ष्मी की पूजा करेंगे, दीपावली के दिन, लक्ष्मी पूजन के दिन गणेश और माता लक्ष्मी की पूजा एक साथ की जाती है। उनके सामने जब आप दीपक लगाएंगे तो वो दीपक घी का लगाइए दोस्तों, और घी के दीपक के अंदर आपको लौंग के कुछ दाने डालने हैं। केवल केवल यही इतना ज़्यादा सिंपल टोटका है। यही टोटका आपकी ज़िंदगी बदल सकता है दोस्तों। लौंग में कुछ ऐसी विशेष शक्तियाँ पाई जाती है जिसके कारण लौंग अपने ऊपर पॉजिटिव एनर्जी अट्रैक्ट करता है, या कहे कि सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाहन करता है। इसलिए अगर आप अपने घर में जब लक्ष्मी पूजन की पूजा कर रहे हो, लक्ष्मी जी के सामने दीपक होगा, उस दीपक में अगर आप लौंग के कुछ दाने डालकर दिया जलाएंगे तो इससे संसार की सारी सकारात्मक ऊर्जा आपकी तरफ खींची चली आएगी और साक्षात माता लक्ष्मी का वास अपने घर में होगा। यह टोटका आज की वीडियो में मैंने बताया है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करो। जय माता दी। धन्यवाद दोस्तों। रुकते हैं आज की वीडियो में यहीं पर।